स्तोत्र पैंसठ, चौसठ। धन्यवाद का भजन। संगीत निर्देशक के लिए एक स्तोत्र दाऊद का एक गीत। ईश्वर, सियोन में तेरा स्तुतिगान करना हमारे लिए उचित है। हम तेरे लिए अपनी मन्नतें पूरी करते हैं। सब मनुष्य तेरे पास आते हैं, क्योंकि तू प्रार्थनाएँ सुनता है। हमारा अधर्म हम पर हावी हो गया, किंतु तू हमारा पाप क्षमा करता है। धन्य है वह जिसे तू चुनता और अपने मंदिर में निवास करने देता है। हम तेरे घर के वैभव से, तेरे मंदिर की पवित्रता से समृद्ध होंगे। अपने न्याय के अनुरूप तू अपने चमत्कारों द्वारा हमारी प्रार्थना का उत्तर देता है। तू हमारा उद्धारक ईश्वर है। समस्त पृथ्वी और सुदूर द्वीपों की आशा। वो अपने सामर्थ्य से पर्वतों को स्थापित करता है। वो पराक्रम से विभूषित है। वो समुद्र का गर्जन, उसकी लहरों का कोलाहल और राष्ट्रों का उपद्रव शांत करता है। पृथ्वी के सीमांतों के निवासी तेरे चमत्कार देखकर आश्चर्यचकित हैं। पूर्व और पश्चिम के प्रदेश तेरे कारण उल्लसित होकर आनंद मनाते हैं। तूने पृथ्वी की सुधि ली, उसे सींचा और उपज से भर दिया। ईश्वर की नदी उमड़ती है, तू मनुष्य के अन्न का प्रबंध करता है। तू भूमि को इस प्रकार तैयार करता है, तू जोती हुई भूमि सींचता है, उसे बराबर करता, पानी बरसाकर नरम बनाता और उसके अंकुरों को आशीष देता है। तू वर्ष भर वरदान देता रहता है, तेरे मार्गों के आसपास की भूमि अच्छी फसल से भरी हुई है। परती भूमि के चरागाह हरे भरे हैं। पहाड़ियों में आनंद के गीत गूंजते हैं, चरागाह पशुओं से भरे हुए हैं। घाटियाँ अनाज की फसल से ढकी हुई हैं, सर्वत्र आनंद तथा उल्लास के गीत सुनाई पड़ते हैं।